Hello, good morning all of you, welcome to my channel innovative creations in basic education.
तो
Friend, जैसा कि आप जानते हैं कि सत्र 2022-23 के लिए udise plus का स्टूडेंट मॉड्यूल आ चुका है। इस नए अपडेट मॉड्यूल में हर बच्चे की जानकारी को अलग-अलग भरा गया है। कोई जानकारी गलत ना हो, सही से भरी जाए, इसके लिए स्टेप बाय स्टेप मैंने इस वीडियो में बताने की कोशिश की है। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करिए, SHARE करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बड़ी मेहरबानी होगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये तो आप सभी जानते हैं कि गूगल पर जाकर udise टाइप करने पर udise की वेबसाइट ओपन हो जाती है, जिसको क्लिक करने पर हम लॉगिन पेज पर पहुंचते हैं।
इसको
स्क्रॉल करने पर नीचे साइड लिखा नजर आएगा आपको सिलेक्ट। सेलेक्ट पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट करें।
अपना
अपना स्टेट सेलेक्ट करने के बाद उसके सामने लिखा हुआ आपको गो बटन दबाना है। गो पर क्लिक करते ही अब आप पहुंच जाएंगे login for students database पर। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने साइन इन आएगा। यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड कैप्चा डालकर इसको लॉगिन कर देना है। यूज़र आईडी में आपके विद्यालय का udise कोड होगा और पासवर्ड आपको आपकी बीआरसी से प्राप्त हो जाएगा।
इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। इसमें आपके विद्यालय की जानकारी दी हुई होगी। इसको क्लोज करने से पहले एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि आपने जो भी जानकारी भरी हुई थी वो सही है। उसके बाद आप इसको क्लोज कर देंगे।
अब आप देखेंगे कि तीसरे नंबर की सफ़ेद पट्टी पर लिखा हुआ है लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स। इसको आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी स्टूडेंट्स लिस्ट ओपन हो जाएगी कि किस कक्षा में कितने बच्चे हैं। इसको आप डेस्कटॉप साइट पर ले आइए और इस तरह आपके सामने आपके पूरे बच्चे शो होंगे कि पूरे बच्चे आपके हैं या नहीं हैं। यदि आपके बच्चे कम हैं हर क्लास में तो आपको वो बच्चे पहले ऐड करने होंगे। जब आप वो बच्चे ऐड कर देंगे उसके बाद आप उनका प्रोफाइल क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिएगा कि यहाँ पर आपके बच्चे कंप्लीट शो हो रहे हैं। यदि आपके बच्चे कंप्लीट हैं तो यहाँ पर शो हो रहा है कि view, view manage add students, तो आप व्यू पर क्लिक करेंगे और आप बच्चों की प्रोफाइल में पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको बच्चों की प्रोफाइल में भरना है उनकी जनरल प्रोफाइल यानी gp, इनरोलमेंट प्रोफाइल यानी ep और स्टूडेंट्स फैसिलिटीज़ यानी SF। आपको ये तीनों भरने हैं। भरने के बाद ये जो रेड रेड दिखाई दे रहे हैं ये ग्रीन होते चले जाएंगे, जिसकी प्रोफाइल भरती जाएगी। तो चलिए gp पर क्लिक करके देखते हैं कि उसके अंतर्गत हमें क्या-क्या भरना है।
यहाँ पर आपको फिल करना है students name as per school record, date of birth, mother's name, guardian's name, Aadhaar number, address, pin code, mother tongue, minority group और इसी के साथ gender, students code as per state, father's name, name of student as per in Aadhaar card, mobile number, alternate mobile number और उसकी सोशल कैटेगरी भरनी है, वेदर बीपीएल बेनिफिशियरी ये भी आपको भरना है। इस तरह से आप उसकी प्रोफाइल को यहाँ पर कंप्लीट कर देंगे और नीचे जब आप सेव कर देंगे तो ये आपका gp कंप्लीट हो जाएगा।
विकलांगता के प्रकार में आपको वो भरना है जो आपने समर्थ ऐप पर भर रखा है।
gp कंप्लीट होने के बाद अब हम देखते हैं कि ep में हमें क्या क्या भरना होगा। तो इसमें ep को open करने पर देखिए admission number in school, class section, academic stream opted by students. उसके बाद grade class studied in the previous last academic year, क्या ग्रेड था, in the previous class studied, whether appeared for examination, ये आपको भरना है। मार्क्स ऑब्टेन्ड इन परसेंटेज, ये भरना है। यहाँ पर आपको एडमिशन डेट भरनी है। यदि आपका बच्चा न्यू एडमिशन है तब तो आप उसकी एडमिशन डेट भरेंगे, लेकिन अगर आपके पास पहले से पढ़ रहा है तो उसका एक चार ही भरा जाएगा। अप्रैल से सेशन शुरू होता है। और इसके बाद status of student in previous academic year, यहाँ पर आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे। और admit enrolment under only for PVT un none.
इसके बाद लास्ट ईयर के एग्जामिनेशन स्टेटस भरना है और लास्ट ईयर वो बच्चा कितने दिन स्कूल में उपस्थित रहा, वो होल ईयर का यहाँ पर स्टेटमेंट भी भरना है और सेव कर देना है। इस तरह आपकी ep प्रोफाइल भी कंप्लीट हो जाएगी। अब बची है स्टूडेंट्स फैसिलिटीज़ यानी SF।
SF प्रोफाइल में आपको पहले नंबर पर facilities provided to the students for the year of filling data ये भरना है। दूसरे नंबर पर है स्कॉलरशिप रिसीव्ड। तीसरे नंबर पर facilities provided to students in case of C W S N, whether students has been screened for specific learning disability, मतलब क्या छात्र की विशिष्ट सीखने की अक्षमता एस एल डी के लिए जांच की गई है, हाँ या ना। फिर है चार तीन चार, क्या छात्र के आत्म केंद्रित स्पेक्ट्रम विकास ए एस डी के लिए जांच की गई है, हाँ या ना। क्या छात्र की attention deficit hyper active disorder की जांच की गई, हाँ या ना। क्या छात्र किसी पाठ्येतर गतिविधि में शामिल है, हाँ या ना। क्या छात्र को निम्नलिखित में से एक प्रतिभाशाली के रूप में पहचाना गया है, भाषा, अंकशास्त्र, विज्ञान, इसमें आप देख लीजिएगा। क्या सलाहकार प्रदान किए गए हैं, हाँ या ना। क्या छात्र ने पोषण शिविरों में भाग लिया था, हाँ या ना। इसमें राज्य स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर है, हाँ या ना नहीं भरना है। क्या छात्र स्तरीय प्रतियोगिताओं, ओलंपियाड, राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं में शामिल हुआ है, हाँ या ना।
कुछ प्रश्नों के उत्तर मैं हिंदी में बोल रही थी। इस तरह से ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा और कंप्लीट होने के बाद ये फाइल आपकी ग्रीन मार्क बनकर आ जाएगा। अभी मेरी प्रोफाइल कंप्लीट नहीं हुई है इसलिए ग्रीन शो नहीं हो रही है। अब बात करते हैं कि जब किसी कक्षा में बच्चे कम शो हो रहे हैं तब हम क्या करेंगे। उसके लिए हम ऐड स्टूडेंट्स पर क्लिक करेंगे। ऐड स्टूडेंट पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो प्रोफाइल खुलकर आएगी बच्चे की, उसमें जो जो इन्फॉर्मेशन हमसे मांगी जाएंगी वो वो हमें फिल करनी होंगी। जैसे students name, date of birth, Aadhaar number, guardian name, father name, mother name,
details और S W S N details, सारी डिटेल्स जो भी इसमें ज़रूरत होंगी वो आपको फिल कर देनी है। बच्चे की सारी डिटेल्स तो हमारे पास होती ही है लगभग में, तो हम वो भर ही देंगे। इसमें प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट्स कोड, कोड की, तो वो कोड के लिए आपको क्या करना है कि प्रेरणा पोर्टल पर आपको लॉगिन करके जाना है और वहाँ स्टूडेंट्स जो आपके फीड हैं उसमें एक यूनिक आईडी दी है जो सरल ऐप पर हम लोगों ने भरी थी, वो यूनिक आईडी आपको इस बच्चे के कोड में फिल कर देनी है और इस तरह से ये प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी। और फिर इसके बाद आप इसका gp, ep और SF कंप्लीट कर देंगे और स्टूडेंट मॉड्यूल कंप्लीट हो जाएगा।
तो हम अपने वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।